कार्ति के महिने में दसमी तिथी को जो तुलसी की डंडी को घी में भिंगो कर अपनी कामना करकर भगवान के सामने दिये में रखकर जला देता है दिये की तरह उससे आर्थी उतार देता है कहते हैं उसका जनम दोसरी बार प्रत्वी पर नहीं होता वो भगवान के गोलों के धाम में जिंदगी भर के लिए विराजवान हो जाता है जिंदगी भर के दीप के विश्नु पुरान किस किसने सुनी है हाथ उठाओ विश्नु पुरान का पाच्वा अंस कार्तिक खंड बर्णन करता है या इसकंद पुरान का कार्तिक खंड को उठा लीजिए वो बर्णन करता है चोविस तरह के दिये होते हैं, कितने तरह के, चोविस तरह के दीप होते हैं, उस दीप में सरवधिक स्रिष्ट दीप होता है तुलसी दलकार, तुलसी की घंडी से जो प्रगट किया जाए, बत्तियों का विक्रम है, एक लंबी बत्ती होती है, एक गोल बत्ती होती है, होती क गौल बत्ति किस किस बेवी देवता पर लगती है तो इसकंद पुराण और विष्णुपुराण दोनों करती है जो लंबीबत्ती होती है वो पित्रों की जगापर पूर्वजों की जगाप पूर्वजू की जगा बढ़के पेड़के नीचे पीपल के पेड़के नीचे लंबी बत्ती का प्रमान किसी देवी के स्थान पर जो देवी की पूजन करते हैं जगदंबा की पूजन करते हो पारवती की करते हो लचमी की करते हो उल देवी का इसमन करते हो लंबी बत्ती का और जो गोलवत्ती होती है वो गोलवत्ती का प्रमान किसी हनमान मंदिर राम मंदिर शिव मंदिर जितने देवताओं के मंदिर वहां पर गोलवत्ती का प्रमान लंबी बत्ती देवी के स्थान पर इसलिए जलाई जाती है क्योंकि देवी बंश की और लच्मी की वर्धी करती और एक दिन हम भी बेकुंट का बास करें इसलिए गोल बत्ती लगें एक सहस्त्र बत्ती होती है करें धर्शन कभी यहाँ पर माता हैं बेट-बेट के बनाती रहती है सो बत्ती, 108 बत्ती 108 बत्ती बनाकर भगवान के समस्थ उसका क्या प्रमान है कौन से पुराण में लिखाई कि 108 और सहस्त्रावली बत्ती लगाई जा तो इसकंद पुराण में कार्तिक खंड के अंदर इस्पष्ट किया गया सहस्त्रावली बत्ती 108 लंबी बत्तियों का जो प्रमान है वो कहते हैं कि जिस व्यक्ति ने किसी तीरत को ना करा हो उरे तीरत नहीं गए हो सारे तीरतों का इस्तनान नहीं करा हो किसी तीरत में दर्शन करने से वंचित रह गए हो तो 108 बत्ती की एक बत्ती बनाकर किसी नरायन के मंदिर में शिव मंदिर में देवी के मंदिर नहीं केवल देवता के मंदिर में अगर उसको घी में भिंगो कर प्रजुलित कर दिया जाता है तो सारे तीर्थों के दर्शन का फल उस जीव को प्राप्त हो जाता है उसको सहस्तरा वलीवद